ध्यान से देखिएगा, एनुअल वैल्यू यानी सर आपको घर के ऊपर ना रेंट पे टैक्स देना है। जब सरकार ने बोला कि भाई आप टैक्स लाओ और टैक्स किस पे देना है आपको, रेंट पे देना है, तो यहां पे क्या हुआ, बोला भैया सरकार ने तो लगा दिया सेक्शन 27 और 27 के अंदर बोल दिया डीम्ड ऑनर। अब सभी मकान मालिक जितने भी लैंडलॉर्ड हैं, मान लेते हैं मिस्टर एक्स, ध्यान दीजिएगा, और रेंटेड मिस्टर वाई, पता है मकान का किराया कितना है, ये मिस्टर एक्स को किराया देता है, ध्यान दीजिए, ये मिस्टर एक्स को किराया देता है पचास हजार। एक्स ने अपना घर, चाहे कमर्शियल एक्टिविटी हो चाहे रेजिडेंशियल, ये मैटर नहीं करता, अपना घर किराए पे दे दिया किसको, पचास हजार रुपए का मिस्टर। अब इसकी income tax कौन देगा बताओ, हाउस प्रॉपर्टी का एक्स देगा। एक्स की इनकम बताओ, एक्स की इनकम महीने का पचास हजार है, तो सर साल का, तो भैया इंडिया के अंदर सरकार कानून बनाती है उससे पहले लोग बाग अपना दिमाग लगा लेते हैं, इससे बचा कैसे जाए, इसको तोड़ा कैसे जाए, कुछ ना कुछ तो करे। ये सोच रहा है यार छह लाख रुपए का टैक्स फिर से देना पड़ेगा, क्या फायदा है, कैसे बचाया जाए। एक्स ने सोचा एक काम करते हैं, बेनिफिट लिया जा सकता है। इसने कहा कि चलो भाई वाई के पास, वाई को बोला भाई सुन इधर, तू मुझे कितना किराया देता है? उसने बोला सर मैं पचास हजार रुपये किराया देता हूँ, टाइम पे किराया देता हूँ, ऐसा कोई लेट भी नहीं किया, एक आध दिन लेट हो जाता है। बोला कोई भी पूछने आए तो बोल दियो पांच हजार रुपये किराया देता हूं मैं, पचास हजार मत बोलियो, और आज के बाद बैंक वैंक में नहीं, मुझे नगद चाहिए पैसा। कोई भी आए पूछने के लिए, मैं किसी को भी आऊं लेके कि भाई तू कितना किराया देता है बता बता इनको, बोल दियो पांच हजार। यानी मिस्टर एक्स और मिस्टर वाई ने आपस में मिलके एक तरीके से प्लान कर लिया। अब मिस्टर एक्स साठ हजार रुपए बोलता है गवर्नमेंट को, जी मेरी इनकम साठ हजार है, मैं टैक्स कहां से दूं? गवर्नमेंट ने बोला भैया घर बहुत बड़ा है, टाइल पत्थर लगा रखा है, बोला भाई साठ ही है, चलो पूछ लो किराएदार से चल के। किराएदार के पास लेके आया, भैया कितना रेंट देते हो? उसने बोला जी पांच ही हजार देते हैं हम तो, क्योंकि किराएदार को भी डर है भाई बोल दिया मैंने, झूठ बोल दिया, मेरे को निकाल देगा अगले दिन ये। तो फिर इस केस के अंदर फिर टैक्स की चोरी हो सकती थी। गवर्नमेंट ने बोला भैया तुम कितना भी दिमाग लगाओ, हम सेक्शन लेके आएंगे, हम सेक्शन लेके आएंगे तेईस, सत्ताईस में तो तुम ऑनर से बच रहे थे, अब तेईस में तुम्हें इनकम से नहीं बचने देंगे। यानी आपका एनुअल इनकम क्या होगा, वैल्यू, वो हम बताएंगे सेक्शन तेईस में। अब बोला गया भैया जो प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम करता है सबको बुला लिया गवर्नमेंट ने। प्रॉपर्टी से रिलेटेड काम करने वाला होता है एक एमसीडी। एमसीडी ना टैक्स लेता है हमेशा प्रॉपर्टी का, जिसे हाउस टैक्स के नाम से जानते हैं, सुना हो तो। जिनका घर फ्री होल्ड होता है ना उसको हाउस टैक्स देना होता है। बोला एमसीडी वाले आ जा तू इधर। साथ के साथ पड़ोस वालों को भी नहीं छोड़ा, बोला नेबर इधर आ जाओ, कुछ कर नहीं रहे लेकिन आ जाओ, कुछ बातें सवाल पूछनी है। सुप्रीम कोर्ट का एक्ट उठा लिया और उसके जज को फोन लगा दिया, भैया सर आपसे भी कुछ सवाल पूछने हैं हमें, हमें जवाब दे दीजिए, मुझे income tax वसूलना है। तीन लोगों को बुला लिया। एमसीडी वाले को बोला तू बता तेरे हिसाब से इसका किराया कितना होना चाहिए, ये तो क्या बोल रहा है इसकी छोड़, तू बता दे इसका किराया क्या है। एमसीडी वाले ने उसको नापा, देखा भाई टाइल लग रहा है, पत्थर लग रहा है, एकदम बहुत फर्स्ट क्लास है, एसी वेसी सब फिटिंग फर्निश्ड है, सब चीज है। एमसीडी वाले ने बोला सर एक लाख रुपए किराया होना चाहिए महीने का। एमसीडी वाले ने बोला सर इसका तो एक लाख किराया होना चाहिए, मेरे हिसाब से तो एक लाख है। पड़ोस को बुलाया, भाई तेरा भी मकान ऐसा ही है, सेम साइज का है, तू कितने पे किराए पे देता है तू बता। उसने बोला मैंने तो सर अस्सी हजार रुपए में दे रखा है और मैं टैक्स भी भरता हूं, देख लो। सुप्रीम कोर्ट के या जज से पूछा फोन करके कि जज साहब आप बताइए इतना एरिया है, इतना सर्कल रेट है, एक बार कंप्यूटर में फटाफट चेक करवाइए कि इस एरिया का इतना एरिया का कितना रेंट होना चाहिए एज पर रेंटल। रेंट का भी हमारा एक एक्ट होता है, रेंट कंट्रोलिंग एक्ट। आप बताइए इस रेंट कंट्रोलिंग एक्ट के हिसाब से इसका कितना किराया आ रहा है, एरिया नाप दिया और सारा सर्कल रेट बता दिया। जज ने बोला इसका किराया होना चाहिए पचपन हजार।
यानी सब अलग अलग बोल रहे हैं अपने हिसाब से, और सबसे ज्यादा झूठ बोल रहा है। बोला भैया तेरी बातों का विश्वास नहीं है, तू पाँच हजार रुपए उससे टैक्स ले रहा है ना, पाँच हजार ले रहा है, तू कम ले रहा है, तेरी गलती, हमारा अपना नुकसान क्यों करे, तू फ्री में दे दे उसको मकान। हम तो भैया सारे नियम को लगाएँगे और जो सबसे ज्यादा बन रहा होगा उससे टैक्स वसूल लेंगे तेरे से, उसके अकॉर्डिंगली। तो गवर्नमेंट ने क्या करा, एनुअल वैल्यू निकालने के लिए इनके कुछ प्रोविजंस बना दिए। समझ रहे हो ना ये क्या आया सेक्शन तेईस। तो उसने कुछ प्रोविजंस बना दिए कि भैया हम इसके अंदर लगाएँगे हायर लोअर का कॉन्सेप्ट लगाएँगे और उसके हिसाब से एक हम अमाउंट निकाल के बोलेंगे। और अगर तू बोलता है मेरा अमाउंट अगर मान ले आ रहा है साठ हजार और तू बोलता है कि मेरा पचास हजार, तो मैं तो साठ पे लूँगा, और मेरा अमाउंट आ रहा है साठ हजार, तू बोलता है सत्तर आ रहा है, तो मेरा गलत है, तू दे दे अपने अमाउंट पे टैक्स। तो गवर्नमेंट ने ये रूल बनाया, जो रूल डिफाइन किया गया कहाँ पे, तो बोला गया एमसीडी, तो तूने रूल बताया तेरे रूल को तेरे अकॉर्डिंग जो किराया है उसको बोलेंगे म्युनिसिपल वैल्यू। उसको बोला कौन सा वैल्यू, जिसको एमवी बोलते हैं, स्टैंडर्ड वर्ड है, एमवी यूज भी किया जाता है। अब पड़ोसी जो तूने बताया वो है फेयर रेंट, इसको एफआर से भी डिनोट किया जाएगा। जज साहब जो आपने बताया वो है स्टैंडर्ड रेंट, जिसको एसआर से डिनोट किएँगे। ऑनर जो तूने बताया वो एक्चुअल रेंट है, मिला या नहीं मिला ये नहीं पता, पर तूने जो बताया उसका नाम रख रहे हैं हम एक्चुअल रेंट। यानी municipal value, fair rent, actual rent, standard rent, इन सब में कंपैरिजन करेंगे और हम बताएँगे कि तुझे कितने रेंट पे टैक्स देना है। तू मत बता कि किराएदार से कितने पैसे ले रहा है, तू फ्री में दे, हमें मतलब उससे नहीं है, यानी घर किराए पे दिया जाए। तो उसके लिए 23 आने का मेन वजह यही था। आपने समझा ये, क्योंकि यहाँ पे हो सकता है हेरफेर, लेकिन सरकार कितना भी रोक ले तो कहीं ना कहीं तो कम ज्यादा हो ही जाता है वहाँ पे, ठीक है ना, कितना भी रोक ले। और बहुत सारे जगह पे तो गवर्नमेंट को पता भी नहीं चल पाता कि एसएससी कौन है नहीं है। बैंकिंग में जब ट्रांजैक्शन ज्यादा होता है तभी गवर्नमेंट आपके पास आ सकता है, कैश में कभी भी नहीं आएगा। आप पचास लाख रुपए रेंट ले लो, कैश घर में पड़ा है, गवर्नमेंट को पता कैसे चलेगा कि पचास लाख रुपए रेंट आप ले रहे हो। तो सेम बात है कि अगर बैंकिंग ट्रांजैक्शन होता है तो पता चलता है। तो एनुअल वैल्यू सर यानी सेक्शन 23 फॉर्मेट देखिएगा सर, एनुअल वैल्यू ये डिफाइन है सर सेक्शन 23 के अंदर।
एनुअल वैल्यू कैसे निकाला जाए, कुछ मैं एक फॉर्मेट जो सरकार कंपेयर करती है वो मैं करके दिखा रहा हूं। अभी आपको ये एक दो बार फॉर्मेट कंपेयर करना पड़ेगा, उसके बाद तो आपको याद हो जाएगा, फिर तो आपको ये करने की जरूरत नहीं है, इंटरनली आप कर सकते हो। सर अभी मैं सिर्फ एनुअल वैल्यू कर रहा हूं, प्रॉपर फॉर्मेट अभी बाद में हम देखेंगे। सर सबसे पहले लिखेंगे एमसीडी वाले का वैल्यू यानी म्युनिसिपल वैल्यू, जिसको बोला गया एमवी, ये रख लेंगे सबसे पहले म्युनिसिपल वैल्यू जो भी लिखा है, मैं एग्जांपल। उसके बाद लिखेंगे फेयर रेंट, इसको मैं आज के बाद एमवी बोलूंगा और इसको आज के बाद मैं एफआर बोलूंगा। गवर्नमेंट ने कहा भैया म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट इन दोनों में से जो हायर होगा वो हम कंसीडर करेंगे पहले, और उसको मैं अपनी तरफ से नाम दे रहा हूं, उसको नाम दे देता हूं मैं FR number one, FR number one नाम दे रहा हूं मैं अपनी तरफ से। यानी सर अगर आपकी इनकम यहां पे एक लाख रुपए इसने बताया और इसने बताया डेढ़ लाख रुपए, तो एफआर नंबर वन कितना होगा सर? डेढ़ लाख रुपए हो जाएगा, जो कि आएगा वन पॉइंट फाइव। पहले यहां तक बात समझ में आई आपको? इसके बाद बोला गया कि भैया एफआर को वन को कंपेयर करेंगे हम सुप्रीम कोर्ट के यानी स्टैंडर्ड रेंट, जिसको मैं एसआर लिख देता हूं, अभी तो लिख देता हूं standard rent that is SR. अब हमेशा सोचना क्या हम कानून से ऊपर जा सकते हैं? जज बोले इसका किराया साठ हजार होना चाहिए और income tax वाले बोल रहे हैं कि जी इसका किराया डेढ़ लाख रुपए, तो हम किसकी बात मानेंगे? जज की बात मानेंगे फाइनली। तो अब एफ आर नंबर वन और इसके बीच में जब कंपेयर किया गया तो बोला गया भैया यहां पे इसे ले लो लोअर, यहां पे क्या ले लो आप लोअर, इसलिए बोला कि जज की बात मान ली जाएगी। यहां पे देखो एक लाख है, जज ने बोला कितना होना चाहिए? नब्बे हजार। कितना होना चाहिए? तो कितना मान लोगे? नाइन्टी थाउजेंड। जज ने बोला भैया दो लाख होना चाहिए, लेकिन income tax वाले बोल रहे हैं कि भैया एक सत्तर पे टैक्स दो, तो जज बोलेगा भैया तुम्हें लग रहा है एक सत्तर पे ले लो, हम क्या कह रहे हैं, मतलब हमारे रूल को मत तोड़ो, हमारी बातों से के आगे मत जाओ, लेकिन उससे कम में तो आप निपटारा कर सकते हो। तो यानी इसमें क्या लिया गया? लोअर, यानी म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट में हायर, और जो भी रिजल्ट निकल के आया स्टैंडर्ड रेंट से कंपेयर करेंगे उसमें कौन सा लिया जाएगा? लोअर लिया जाएगा। जो भी इनके बाद रिजल्ट आएगा उसका एक नाम दे दिया जाएगा जिसको that is expected rent.
यानी income tax वालों ने अपना एक्सपेक्टेड रेंट निकाल लिया, जिसको मैं ईआर बोल देता हूं शॉर्ट फॉर्म में। सर क्या आया इसमें से expected rent? 90,000 expected rent. इसको कंपेयर करेंगे अब हम एक्चुअल रेंट से, received and receivable, A triple R, received and receivable. अब जो भी ये निकल के आएगा एक्चुअल रेंट, इसमें से कंपेयर करोगे तो लेना हायर। income tax बोलता है नब्बे हजार होना चाहिए, आप बोलते हो सर साठ हजार रुपए है, तो income tax बोलेगा तेरी बात नहीं मानेंगे, हम कितना लेंगे। आप बोलते हो सर हमारा अस्सी हजार बन रहा है, income tax बोलेगा कि अब आपकी बात हम मानेंगे अस्सी हजार रुपए। यानी इन दोनों में से क्या लिया जाएगा? हायर, व्हाट एवर। मान लेते हैं कि हमारा एक्चुअल रेंट कितना आ रहा है सर अस्सी हजार रुपए, तो क्या माना जाएगा यहाँ पे? हायर वाला, हाँ सॉरी नाइनटी माना जाएगा। क्या माना जाएगा? अगर वो बोलता कि मैं एक लाख रुपए ले रहा हूं तो क्या मानते? एक लाख, यानी इन दोनों पॉइंट्स में से हायर। अब हायर के हिसाब से देखा जाए तो जो निकल के आएगा उसको बोला जाएगा, तेईस सेक्शन में जो डिफाइन है उसको बोला जाता है gross annual value, that is आपका नाइन्टी थाउजेंड। अभी मैं बस रफली बता रहा हूं, काफी सारे सवाल करने हैं इसके ऊपर और ऐसे ही सवाल करने हैं हमें जितने भी करने होंगे। सर ये क्या आ गया? ग्रॉस एनुअल वैल्यू, यानी ये वाला जो पोर्शन है ना मैं सर्कल कर रहा हूं, ये आप रफ में कहीं कर सकते हो अभी फिलहाल के लिए। ये वाला जो पोर्शन है ना, ये, ये पोर्शन आप रफ में कर सकते हो फिलहाल के लिए, या फेयर में भी कर सकते हो जैसे मैं कर रहा हूं। यानी हमारा मेन कहानी स्टार्ट होने वाला है यहां से, इसके बाद से। ये वैल्यू निकालने के लिए हमें गवर्नमेंट के सारे रूल ऊपर नीचे करके देखने पड़ेंगे। यानी सर म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट में से हायर, उसके बाद जो आंसर आया और स्टैंडर्ड रेंट में से लोअर, अब जो आंसर आया और एक्चुअल रेंट में से, और वो आएगा हमारा ग्रॉस एनुअल वैल्यू, जिसको कि मैं आज के बाद बोलूंगा जी ए वी। इसमें से अगर कोई म्युनिसिपल टैक्स पेड किया है तो सर उसको माइनस करना अलाउड है, लेस कर देंगे यहां से म्युनिसिपल टैक्स। सर जिसको मैं बोलूंगा एमटी, जो भी है कैसे दिया जाता है नहीं दिया जाता है, इसके हम ऊपर पूरा क्वेश्चन करेंगे अगली क्लास के अंदर। मान लेते हैं कि दस हजार रुपए मैंने म्युनिसिपल टैक्स पेड किया है, तो अब मेरा जो आएगा उसे बोलेंगे नेट एनुअल वैल्यू।
यानी सर एनएवी जैसे आ गया हमारा। इसके बाद सर अभी कहानी खत्म नहीं हुई। अब मकान मालिक जब ये प्रोविजन बना ऐसा, बहुत गुस्सा हो गए। जितने भी मकान मालिक थे वो सभी बहुत गुस्सा हो गए, बोले ऐसा थोड़ी होता है, आपने तो अपने हिसाब से निकाल लिया, ये तो मनमानी कर रही है सरकार। होता है ऐसा? वैसे जब भी सरकार को पैसे लेती है तो सारा मनमानी ही रहता है वैसे तो। तो भाई जितने भी पब्लिक थे उसने बोला कि भैया ऐसा नहीं होता, मनमानी कर रहे हो। बोला क्या मनमानी बताओ, क्या मनमानी है बताओ, क्या हम ऐसा कर रहे हैं? बोला भाई तुमने तो रेंट रेंट ले लिया, अब किराएदार तो ऐसे है, बोलता कभी ट्यूबलाइट खराब हो गई, कभी बल्ब खराब हो गया, कभी नलका खराब हो गया, कभी व्हाइट वॉश कराते हैं, कभी फर्श तोड़ देते हैं, ये पैसा लगता है, ये भी तो माइनस करने दो। गवर्नमेंट ने बोला जाओ कर लो, यानी जो भी वैल्यू आया है इसमें से लेस कर लो, क्या लेस कर लो अपना एक्सपेंस। जैसे ये बोला किराएदार के हाथ, मकान मालिक के हाथ खुल गए। उसने बोला जी खर्चा एक लाख, बोला बिल कहीं कहीं से बनवा के लिए आते हैं, खर्चा कितना? बोला गवर्नमेंट ने तो हमने यहाँ कानून बनाया, बनाते बनाते तुमने लास्ट में भी इसका तोड़ निकाल लिया, यानी हमने इनकम इनकम सब निकाल के दिया, अब तुम खर्चे माइनस करने के नाम पे जो मर्जी खर्चा माइनस करोगे। बोला भाई इतना खर्चा हुआ है तो क्या करें? गवर्नमेंट ने बोला भैया रुक जाओ, ऐसे नहीं चलेगा, जो भी खर्चा हुआ नहीं हुआ, एक्सपर्ट को बुलाया गया, एक्सपर्ट को बिठाया गया, बोला भैया इसका क्या इलाज करें? तो बोला गया कि भैया ये खर्चा वर्चा तो हमेशा झूठ बोलेंगे और इससे कभी निपट नहीं सकते हो आप, आप कितनी भी कोशिश कर लो इसको नहीं बचा सकते हो, इससे अच्छा एक फिक्स अमाउंट दे दो, तू ज्यादा करे तब भी इतना मिलेगा, कम करे तब भी इतना मिलेगा। तो फिर बोला चलो एक, एक ऐसा खर्चा इसको दे देते हैं जिसको हम डाल देते हैं एक सेक्शन 24 ए, जिसको बोला गया स्टैंडर्ड डिडक्शन, जिसको बोला गया स्टैंडर्ड डिडक्शन। आपने सैलरी में भी देखा था स्टैंडर्ड डिडक्शन। तो स्टैंडर्ड डिडक्शन का पर्पस ही होता है कि भैया तुम बहुत ज्यादा सरकार के साथ ना उल्ट सिल्ट खर्चे बता के अपने पैसे वसूल रही हो, तो वहाँ पे लिए आते हैं वो स्टैंडर्ड डिडक्शन। भाई तेरा खर्चा नहीं हुआ, एक ने बोला भैया मेरा कोई खर्चा नहीं हुआ, तू माइनस कर ले थर्टी परसेंट, टेंशन मत दे मुझे। एक ने बोला मेरा एक लाख का खर्चा हुआ, तीस परसेंट ही माइनस करने दूँगा, तेरा एक खर्चा कर पाँच खर्चा कर मेरे को मतलब, यानी तीस परसेंट माइनस करने दिया गया। और सर तीस परसेंट कितना, किसका तीस परसेंट? तो जो एनएवी आया अस्सी, अस्सी का तीस परसेंट मतलब चौबीस हजार। और बोला गया कि एक और चीज माइनस करने देंगे हम आपको ट्वेंटी फोर that is B. ये तो जेन्युइन था, ये इंटरेस्ट सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इस पे स्टार भी बना देते हैं। इंटरेस्ट को माइनस करने दिया गया। अब जो माइनस करके आएगा that is taxable salary.
टैक्स सॉरी house property आएगा, टैक्सेबल house property, जो कि आगे 80 में से अगर आप 24 माइनस कर देते हो तो 56,000 आ गया। यहां तक पहले आपको सारी कहानी समझ में आई क्या, बताइए? हाँ हाँ हुई है, बताइए। ये इंटरेस्ट है, ये लोन वगैरह पे लायक लगेगा, तो इसको तो अभी मैं बता भी नहीं सकता और डिस्कशन भी नहीं कर सकता क्योंकि ये सबसे मेन सेक्शन है और थोड़ा लंबा है ये। और जैसे ही ये वाला पॉइंट हमारा हो जाएगा तो मान के चलो फिर तो हाउस प्रॉपर्टी ही खत्म, लास्ट में होता ही है, लास्ट का एक दो क्लास में हो जाएगा ये हमारा, समझे। तो 24 बी इंटरेस्ट का डिडक्शन है और ये सिर्फ इंटरेस्ट का नहीं है, एटी डबल ई भी है हमारा इंटरेस्ट का, और भी कई जगह पे दिया जाता है, तो मुझे सबको कोऑर्डिनेट करके बताना पड़ेगा वो। अभी तो फिलहाल समझो कि हमें सर एनुअल वैल्यू निकालने के लिए पहले हमें एमसीडी की वैल्यू, एमवी देखना है, फेयर रेंट देखना है, स्टैंडर्ड रेंट देखना है, एक्चुअल रेंट देखना है, कंपेयर करके जीएवी निकालेंगे, जीएवी में से माइनस करेंगे municipal tax, municipal tax minus करने के बाद जो बचेगा सरकार के लिए 30% उसमें से क्या कर लेंगे माइनस, जो बाकी बचेगा उसके ऊपर हमें टैक्स देना पड़ता है, उसे टैक्सेबल house property. एक व्यक्ति से एक से ज्यादा घर भी हो सकता है। तो 23 सेक्शन, जो सेक्शन नंबर 23 23 था, इसमें डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन भी बताए गए हैं जो कि हम अगली क्लास में कवर करेंगे। क्या सिचुएशन सर? जैसे कि हमारे पास दो घर है तो क्या होगा, हम खुद रह रहे हैं तो क्या होगा, 6 महीने किराए पे देते हैं, 6 महीने खुद रह लेते हैं तो क्या होगा, आधा घर दीवार बना दिया, आधा घर मैं रह रहा हूं, आधा किराए पे दे दिया तो क्या होगा। तो सारे सिचुएशन हम उसके अंदर कवर्ड करने वाले हैं। बताइए यहां तक किसी को डाउट? जीएवी के बाद डिडक्ट हुआ है वो बता दे। जीएवी के बाद डिडक्ट हुआ है 24 A standard deduction. Standard deduction क्या होता है आपका कि आपके जो टूट फूट मरम्मत के लिए जो पूरे साल में अपने पॉकेट से खर्चा करते हो, सरकार ने उसके लिए फिक्स कर दिया कितने परसेंट, 30% स्टैंडर्ड। जब मैं सेक्शन 24 कराऊंगा अलग से तो इसके सारे पॉइंट्स मैं बता दूंगा और समझ में भी आ जाएगा 24 ए क्यों है, बी क्यों है, म्युनिसिपल टैक्स क्यों दिया गया, ये सारी चीजें। मैंने अभी बोला तो भैया 24 बी ना पूछा, बार बार इसी के पीछे पड़ गए हो। <laughs> बिल्कुल इंटरेस्ट का मिलेगा, ये तो 30% एनएवी का आ जाएगा हमेशा। सब बताएंगे अभी, अभी सिर्फ फॉर्मेट नहीं, क्वेश्चन बताएगा और ये कैसे निकालेंगे इस पे भी पूरा एक प्रोविजन लगेगा इसमें टाइम। बट सर एक आदमी को इनकम रेंट से आ रहा है वो 5 लाख रुपए, तो कुछ टैक्स नहीं लगेगा ना? हाँ, 5 लाख रुपए तक रेंटल इनकम है और कोई अदर इनकम नहीं है, सिर्फ टोटल इनकम 5 बन रहा है, कोई टैक्स देने की आवश्यकता नहीं है। 87 ए के साथ रिबेट ले लेगा वो, कोई दिक्कत।
सर बताइए कोई परेशानी?